Namaskar Dosto, स्वागत है फिर अगर आपका DVP Reviews पे। देखिए आप देख रहे हैं इस वीडियो जो हम टेस्ट करने जा रहे हैं इस नेस्ले KitKat के chunky white chocolate wafer chocolate bar को। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इस तरह से जो आपको ये चॉकलेट बार की जो है पैकिंग देखने मिलती है एज यूजुअल। इससे पहले जो हमने चंकी Review किया था तो चंकी की जो पैकिंग है और जो साइज़ है ऑलमोस्ट जो सिमिलर साइज़ में आपको देखने मिलती है। बस यहाँ पे जो इन्होंने वाइट वाइट थीम रखी है क्योंकि इसमें वाइट चॉकलेट है। इलस्ट्रेशन दिया इसमें किस तरह से आपको जो है चॉकलेट बार इसके अंदर देखने मिल सकती है। साथ ही में जो है यहाँ पे इसका नेट कंटेंट दिया है जो कि है फोर्टी ग्राम। साथ ही में यहाँ पे इन्होंने बताया जो crispy wafer finger covered with white chocolate है वो 68.5% जो इसमें आपको देखने मिलता है, यानी कि जो है ऊपर की लेयर जो है उसका टोटल परसेंटेज यहाँ पे इन्होंने दिया हुआ है। बात करते हैं इसके प्राइसिंग की, तो ये जो इंपोर्टेड प्रोडक्ट है तो इसकी जो प्राइसिंग है मैक्सिमम रिटेल प्राइसिंग वो नाइन्टी नाइन रुपीज़ है, लेकिन ये जो हमें नाइन्टी रुपीज़ में पड़ी जहाँ से हमने इसे परचेस किया। तो नई नई शॉप ओपन हुई है तो उन्होंने नाइन रुपीज़ शायद डिस्काउंट लगाया है। फिर जो है बात करते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स का, तो यहाँ पे जो है दो लैंग्वेजेस में इन्होंने इंग्रेडिएंट्स दिए जो कि अच्छी बात है। तो यहाँ पे जैसे कि इन्होंने पहले ही बताया जो 68.5% जो है वाइट चॉकलेट है, और फिर यहाँ पे इन्होंने लिखा contains vegetable fat in addition to cocoa butter. Ingredients है यहाँ पे शुगर, स्किम मिल्क। अगेन यहाँ पे जो है कौन सा इंग्रेडिएंट कितने परसेंट ऐड किया वो यहाँ पे इन्होंने बताया नहीं है। तो यहाँ पे skim milk, milk powder, wheat flour, cocoa butter है, वेजिटेबल फैट, सारे जो एज यूजुअल इंग्रेडिएंट इनके चॉकलेट बार में होते हैं, वेफर चॉकलेट बार में, वो सारे आपको आपको यहाँ पे जो है देखने मिल जाएंगे। साथ ही में जो है may contains peanuts, tree nuts, ये सारी चीज़ें बताई है। बात करते हैं न्यूट्रिशन फैक्ट्स की, तो यहाँ पे इसके न्यूट्रिशन फैक्ट्स है एज पर हंड्रेड ग्राम और इसका जो नेट कंटेंट है फोर्टी ग्राम है। तो अंदाजा ला सकते हो आपको जो है कितने न्यूट्रिएंट्स मिलेंगे पर फोर्टी ग्राम। मैं आपको यहाँ पे ठीक से जो है इसे दिखा देता हूँ ताकि आप जो है पॉज करके इसके सारे इन न्यूट्रिशन फैक्ट्स जो है पता कर लो। फिर जो है बात करते हैं इसके manufacturing date and best before की, तो यहाँ पे जो है इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट है, यहाँ पे इसकी बेस्ट बिफोर है। तो इसे देखते हो इसकी जो शेल्फ लाइफ है अराउंड जो है वन ईयर की है फ्रॉम डेट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग, अगर आपको इस तरह से इसे स्टोर करना है। और रही बात इसके वेजिटेरियन और नॉन वेजिटेरियन रहने की, तो यहाँ पे जो है मुझे कहीं साइन देखने नहीं मिल रहा है, शायद ये हो सकता है suitable for vegetarian. Okay yes, यहाँ पे वी दिया है क्योंकि यहाँ पे ग्रीन एंड रेड साइन वहाँ पे यूज़ नहीं होता, तो यहाँ पे ऐसे we sign इन्होंने दिया है, सूटेबल फॉर वेजिटेरियंस लिखा हुआ है। फिर जो है बात करते हैं इसके मैन्युफैक्चरर की, तो इसकी जो मैन्युफैक्चरिंग है उसके बारे में यहाँ पे मैंने देखा था, यस, इसकी प्रोड्यूस बाय नेस्ले बल्गेरिया, इसकी जो है बल्गेरिया में मैन्युफैक्चरिंग हुई है। इससे जो है इंपोर्ट किया गया है, imported by Nestle Singapore, Singapore में शायद इंपोर्ट किया है और वहाँ से जो है इंडिया में इंपोर्ट किया है। उस उनका एड्रेस वगैरह यहाँ पे है नहीं, तो पता नहीं एग्जैक्टली कौन इंपोर्ट करता है, लेकिन जिस शॉप में मैंने परचेस किया वो बस ऐसे ही उनका कुछ चैन वगैरह नहीं है, उनके शॉप की इंडिविजुअल शॉप है, तो उन्होंने इंपोर्टर से ख़रीदा होगा। साथ ही में यहाँ पे क्वेश्चन क्वेरीज होंगी कुछ आपको प्रोडक्ट के बारे में, तो आप इन्हें कांटेक्ट कर सकते हो इन मेल आईडी, कॉन्टैक्ट नंबर और एड्रेस पे, जो कि आउट ऑफ इंडिया है बेसिकली।
तो अब जो है इसे ओपन कर लेते हैं और जो है Taste कर लेते हैं। Have a break, have a KitKat और बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे आपको देखने मिलेगी। नेस्ले वन, तो एक ही पोर्शन है इसमें, आपको एक ही पूरी चंकी वेफर चॉकलेट बार देखने मिल जाएगी। तो इसे ओपन कर लेते हैं अभी। तो लगता है थोड़ी चिपचिपी हो गई है वाइट चॉकलेट, मतलब ज़्यादा टाइम के लिए जो है बाहर रखा था इसे, इसलिए। तो इस तरह से जो है आपको ये चॉकलेट बार जो white chocolate bar KitKat chunky white chocolate bar जो है देखने मिल जाती है। इलस्ट्रेशन से कंपेयर करके दिखाता हूँ आपको। तो यहाँ से मैं इसे थोड़ा तोड़ लेता हूँ ताकि हम जो इसे इलस्ट्रेशन से कंपेयर करें। यस, एकदम जो है सिमिलर आपको यहाँ पे जो है चॉकलेट बार देखने मिलती है। और आप यहाँ पे देख सकते हो जो ऊपर वाला जो लेयर है वो पूरी तरह से वाइट चॉकलेट की है यहाँ पे। तो इसे मैं खा कर देखता हूँ, Taste करके देखता हूँ। तो इन्होंने जो है the white chocolate contains vegetable fat in addition to cocoa butter. तो वेजिटेबल फैट जो है वाइट चॉकलेट में इन्होंने यूज़ किया है। तो जो इतनी स्मूथ और जो है क्रीमी Taste नहीं है उसकी, क्योंकि वेजिटेबल फैट यूज़ किया है, लेकिन आपको जो है सिमिलर Taste आएगी कोका बटर से। जो ओरिजिनल कोका बटर होता है उससे सिमिलर Taste डेफिनेटली है। और अगर बात करूँ इसके चॉकलेटी वेफर चॉकलेट बार से Taste का कंपैरिजन, तो जो है आ, मुझे इसकी Taste जो है थोड़ी ज़्यादा अच्छी लगी as compare to regular KitKat wafer chocolate bar. पता नहीं क्यों, बेसिकली वाइट चॉकलेट की वजह से, और इसका जो कॉम्बिनेशन है, क्योंकि इसके अंदर भी जो है चॉकलेट फ्लेवर ही होता है एक तरह से अंदर, जो वेफर बार होती है अंदर, तो दोनों का जो कॉम्बिनेशन है crispy wafer and white chocolate, उसकी जो बहुत अच्छी Taste जो है आपको इसके अंदर जो देखने मिल जाती है। तो डेफिनेटली जो है मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा, आप इसे ट्राई कर सकते हो। अगर आपको KitKat पसंद है, आप KitKat फ़ैन हो, तो डेफिनेटली आप जो है KitKat chunky white chocolate flavour जो है इस वेफर बार को जो है ट्राई कर सकते हो। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए, सबसे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।